दोस्तों एका फिर से स्वागत है आपका हमारी क्यों में क्या आपने कभी सोचा है कि सिर्फ 5 सेकंड के लिए अगर ऑक्सीजन हमारी प्रत्वी से पूरी तरीके से गायब हो जाए तो क्या होगा? दोस्तों अक्सर हमें कहा जाता है कि पेड़ पौथे लगाओ अक्सीजन बहुत सरूरी है मैं यकीन से कहा रहा हूँ इस वीडियो को देखने के बाद आपको अक्सीजन की असली एहमियत पता चले की और आप मेंसे जातर लोग ये बाद सोच रहे होंगे कि 5 सेकंड में तो क्या होगा? सांस रोक लेंगे? 5 सेकंड भई कौन सी बड़ी बात है? है ना? दोस्तों हम आपको बता दें पलक जपकते ही ताजमहल स्टैच्यो अफ यूनिटी कुतुम मिनार समेथ दुनिया की एक-एक इमारत चकना चूर हो जाएगी ऐसा इसलिए होगा क्यूंकि लग-बग हर इमारत लेस भी आती है जो हमारी चमडी के लिए बहुत खातक है ओजन लेएर ही इन अल्टरा वालेट रेस को हमारी चमडी को जलने से रोकता है ओजन लेएर औक्सीजिन की मॉलिक्यूल से ही बनती है अगर ओजन लेएर नहीं होगी तो हम पापड़ी तरहा सिक जाएंगे यकीन मानिए इन 5 सेकंड्स में ही हमारे कान के परदे फट जाएंगे ऑक्सीजन खोने का मतलब हमारे आस पास के एर प्रिशर का 21% कम होना है हवा के दबाव में अचानक से बतलाव होगा जो हमारा कान एड़प्ट नहीं कर पाएगा जिसके वज़ा से हम हमेश के लिए सुनने की क्षमता को खो देंगे इनी 5 सेकंड्स में धर्ती की सरफेस यानि सता तूट कर चकना चूर हो जाएगी आपके पैरोग नीचे जो जमीन है वो तूटना चालू हो जाएगी और वो तब तक तूटेगी जब तक सब कुछ खत ना हो जाए और आप धर्ती म हो जाने से ये जोड छूट जाएगा और पैरों के तले जमीन खिसक जाएगी और इनी 5 सेकंड्स में सारी नॉन इलेक्रिक गाड़ियां बंद हो जाएगी और सारे हवाई जहास हेलिकॉप्टर्स जमीन पर आ कि रेंगे आपको पता है आग जलने के लिए ऑक्सीजन जरू जाएगे क्योंकि पानी जो होता है वो दो अलिमेंट से बना होता है हाइड्रोजन और ऑक्सीजन और जब ऑक्सीजन मौजूद नहीं होगा तो केवल बचेगा हाइड्रोजन और हाइड्रोजन सबसे हलकी कैस है तो यह जल्द ही प्रत्वी से निकल कर स्पेस में चला आप सोचने होंगे पांस सेकंड्स के बाद क्या होगा तो दोस्तों पांस सेकंड्स के बाद जो होगा उसको देखने के लिए आप जिन्दा नहीं पच सकते ऐसा इसलिए होगा क्योंकि आपका शरीर सत्तर प्रतिशत पानी से बना होता है और जैसा कि आपको पता है आक्सिजन के बिना पानी असंभव है तो हमारे सारे सेल्स विस्फोर्ट हो जाएंगे सोचे, सिर्फ 5 सिकंड्स आक्सिजन ना होने पर इस दुनिया का क्या होगा अब समझाया होगा कि आक्सिजन की क्या वैल्यू है दोस्तों हमारी वीडियो आपको कैसे लगी प्लीज कॉमेंट करके ज़रूर बताईएगा और साथ में इसे और लोगे साथ शेर कीजेगा जिससे उन्हें ऑक्सिजन की वैल्यू पता चल सके आप बताईए अगली वीडियों किस टॉपिक पर बनाएं हम आपके लिए इंट्रेस्टिंग वीडियो लेकर आते रहेंगे बस हमारे पेज को लाइक करतीजे मिलते हैं आपसे एगली वीडियो में तिल दैन बबाई टेक केर